Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में बात की थी डिविडेंड के बारे में, टाइप्स ऑफ डिविडेंड के बारे में, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे legal provision for declaration of dividend. मतलब जब भी कोई कंपनी यहाँ पे डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो उसको किन प्रोविजंस को यहाँ पे पास करना पड़ता है। और ये आपका टॉपिक कंपनी लॉ के यूनिट नंबर फिफ्थ के अंदर आता है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका आता है board meeting. Dividend can be declared only on recommendation of board of directors. मतलब जब भी कंपनी को यहाँ पे डिविडेंड को डिक्लेयर करना पड़ता है तो वो क्या करती है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की उसको रिकमेंडेशन चाहिए होती है। मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स उसको पास करेंगे, उसके बाद ही कोई कंपनी यहाँ पे डिविडेंड जो है वो डिक्लेयर कर सकती है। तो इसको करवाने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, कंपनी के अंदर करेंगे एक बोर्ड मीटिंग। तो बोर्ड मीटिंग होगी जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठेंगे और वो जब यहाँ पे रेकमेंड करेंगे उसके बाद में ही जो डिविडेंड है वो कंपनी डिक्लेयर कर सकती है। Board meeting should be called to pass resolution about. अब बोर्ड मीटिंग के अंदर यहाँ पे कौन-कौन से रेजोल्यूशन को पास करना पड़ता है, तो फर्स्ट पॉइंट आता है आपका rate of dividend to be paid. अब आप कितने रेट पे यहाँ पे डिविडेंड पे करने वाले हो, तो उस मीटिंग के अंदर सबसे पहले ये डिसाइड किया जाता है कि रेट कितना होगा डिविडेंड का। दूसरा पॉइंट आता है date of annual general meeting. अब ये देखा जाता है कि आपका जो दूसरी एनुअल जनरल मीटिंग होगी तो वो किस डेट को होगी। और थर्ड आता है आपका, अ, यहाँ पे bank with which separate account should be open to remit that dividend amount. अब फर्स्ट आ जाएगा आपका कि रेट कितना देंगे, मतलब जो डिविडेंड है उसको छः परसेंट पे, सात परसेंट पे, कितने परसेंट पे यहाँ पे देने वाले हैं। दूसरा पॉइंट आएगा आपका कि जो आपकी एनुअल जनरल मीटिंग होगी ना उसकी डेट डिसाइड की जाएगी। अब ये तो आपकी बोर्ड मीटिंग है, अब एनुअल जनरल मीटिंग कब होगी तो उसकी डेट वहाँ पे डिसाइड कर लेंगे। और तीसरा पॉइंट यहाँ पर आएगा कि डिविडेंड देने के लिए जो एक सेपरेट बैंक अकाउंट यहाँ पे ओपन करना पड़ता है, अ, शेयर होल्डर्स का, तो वो हम कौन से बैंक में करेंगे और उसके अंदर कितना हमें डे-, अ, डिविडेंड का अमाउंट वहाँ पे पे करना है। तो इसके लिए जो भी आपका सेपरेट अकाउंट होता है उसको वहाँ पे ओपन करना है। तो ये जो तीन बातें हैं यहाँ पे उस बोर्ड मीटिंग के अंदर इसको पास करनी पड़ती है। ये आप पास करोगे इस रेजोल्यूशन को बोर्ड मीटिंग के अंदर। अब सबसे पहला पॉइंट आया कि जब भी कंपनी को डिक्लेयर करना है डिविडेंड तो सबसे पहले क्या होगा, बोर्ड मीटिंग करेंगे। बोर्ड मीटिंग के अंदर क्या होगा, बोर्ड, बोर्ड मेंबर्स बैठेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठेंगे, वो यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे आपका डिविडेंड को। अब उन्होंने डिक्लेयर कर दिया, अब यहाँ पे तीन जो बातें हैं उनको पास करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आ जाता है आपका रेट ऑफ डिविडेंड कि आप कितने रेट पे डिविडेंड देने वाले हो। दूसरा पॉइंट आ जाएगा आपका डेट कब आपकी एनुअल जनरल मीटिंग होगी। और थर्ड पॉइंट यहाँ पर आता है आपका कि जो आपका सेपरेट बैंक अकाउंट है तो वो आपका क-, कौन से बैंक में ओपन करना है, कितना उसके अंदर डिविडेंड अमाउंट वहाँ पे पे करोगे।
इसके बाद में आपका सेकंड पॉइंट आता है shareholders approval. Dividend is approved by the shareholders by passing an ordinary resolution at the AGM. अब डिविडेंड जो है ना वो कौन अप्रूव करते हैं? शेयर होल्डर्स ही अप्रूव करते हैं। अब इसके अंदर जो शेयर होल्डर्स है, सबसे पहले क्या हुआ, बोर्ड मीटिंग हुई, उसके अंदर है ना उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि इतना हम डिविडेंड देने वाले हो। अब ये जो डिविडेंड है ना जो उन्होंने डिक्लेयर किया है, अब ये डिविडेंड जो है वो अप्रूव करने के लिए किसके पास में जाएगा? शेयर होल्डर्स के पास में जाएगा। अब शेयर होल्डर उसको पास करेंगे, सबसे पहले उसको पास करने के लिए एक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लेकर आएँगे और उसको एजीएम के अंदर वहाँ पे पास करेंगे। जैसे कि हमने उसमें देखा था सेकंड पॉइंट जो था वो था डेट ऑफ एजीएम, कि एजीएम कब होगी। तो यहाँ पे इसके अंदर आता है कि उनको पास करेंगे ओआर से और उसके बाद में एजीएम के अंदर वो पास किया जाएगा। Shareholders can declare a lower amount of dividend than what is recommended by the board but not higher than that. अब शेयर होल्डर्स जो होते हैं ना, वो जो उन्होंने अमाउंट डिक्लेयर किया, जैसे उन्होंने बोला कि टेन परसेंट से हम डिविडेंड उनको देंगे, अब जो शेयर होल्डर्स है उस अमाउंट को या तो कम कर सकते हैं, मतलब एट कर सकते हैं, नाइन कर सकते हैं, बट उससे ज़्यादा नहीं कर सकते, मतलब टेन परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे अमाउंट वो डिक्लेयर नहीं कर सकते। तो शेयर होल्डर्स के अंदर क्या पावर है इनके पास में कि जो उन्होंने अमाउंट वहाँ पे डिक्लेयर किया है उससे वो लोअर अमाउंट जो है वहाँ पे दे सकते हैं, but not higher than that. Once the dividend is declared at the general meeting, it cannot be revoked. Company is not permitted to declare it second time in that year. अब जब एक बार यहाँ पे डिविडेंड जो है वो डिक्लेयर हो गया तो उसको वहाँ पे रिवोक नहीं कर सकते। मतलब जब आपने एक बार कमिटमेंट कर दी कि इस कंपनी में इतना डिविडेंड दिया जाएगा तो उसके बाद में उस जगह से वहाँ पे पीछे नहीं हटा जा सकता। और दूसरी चीज़ है कि जब कंपनी ने एक बार डिविडेंड पे कर दिया तो कंपनी ऐसा नहीं है कि उसी साल में दूसरी बार भी डिविडेंड देगी, तो कंपनी सिर्फ एक बार ही वहाँ पे जो है डिविडेंड जो है वो पे करेगी अपने शेयर होल्डर्स को। इसके बाद में ये था आपका second point share holders approval का, जिसके अंदर हमने ये देखा है कि डिविडेंड जो है, जो भी डिविडेंड का रेट ऑफ अमाउंट जो भी उन्होंने सेट किया है बोर्ड मेंबर्स ने, उसके बाद में वो अप्रूवल होने के लिए किसके पास में आएगा, शेयर होल्डर्स के पास में आएगा। शेयर होल्डर्स जो है वो ओ आर पास करेंगे ए जी एम के अंदर, और साथ में जो है वो शेयर होल्डर्स जो है वो लोअर अमाउंट को वहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, बट उससे ज़्यादा हायर अमाउंट वहाँ पे सेट नहीं किया जा सकता। इसके बाद में थर्ड पॉइंट में हमने ये देखा है कि जनरल मीटिंग जो हमने की है उसके बाद में जो भी हमने डिविडेंड का अमाउंट वहाँ पे डिक्लेयर किया है उसके बाद में उसके वहाँ पे रिवोक नहीं किया जा सकता। इसके बाद में आता है आपका third point separate bank account. अब सेपरेट बैंक अकाउंट क्या होता है? The company must deposit the dividend amount in a separate bank account open in the schedule bank called dividend account within a five days of it declaration. जब कंपनी ने यहाँ पे डिक्लेयर किया, उसके बाद अप्रूवल हो गया, उसके बाद अब कंपनी का क्या काम है, वो एक बैंक अकाउंट ओपन करेगी।
उन सभी एम्प्लॉयज़ को ओपन करेगी जिन्हें डिविडेंड मिलने वाला है। तो उन सबका एक बैंक अकाउंट यहाँ पे ओपन होगा और ये आपका होता है शेड्यूल्ड बैंक के अंदर। अब शेड्यूल्ड बैंक के अंदर एक बैंक अकाउंट ओपन किया जाएगा जिसके अंदर जो डिविडेंड अमाउंट है ना वो वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाएगा और ये जो अमाउंट है सिर्फ पाँच दिनों के अंदर अंदर वहाँ पे आपको ट्रांसफ़र करना है जब आपने उसको डिक्लेयर कर दिया है। तो यहाँ पे कंपनी के पास पे पाँच दिन का यहाँ पे टाइम होता है। Listed company, where a company share are listed on the stock exchange, additional requirement with the respect to the listing agreement must be followed. अब इसके अंदर है जब भी आपकी लिस्टिंग कंपनी है तो जब भी आपने लिस्टिंग कंपनी के अंदर स्टॉक एक्सचेंज किया है तो उसमें क्या होता है आपके साथ में एडिशनल रिक्वायरमेंट की भी यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है लिस्टिंग कंपनी के अंदर। Notify stock exchange their company security are listed at least two days in advance of the date of board meeting at which recommendation of final dividend is to be considered. अब नोटिफाई स्टॉक एक्सचेंज कंपनीज के अंदर क्या देखा जाता है कि एटलीस्ट दो दिन का टाइम जो है उनके पास में एडवांस वहाँ पे दिया जाता है जब भी आपने बोर्ड मीटिंग वहाँ पे शेड्यूल की है। Intimate stock exchange immediately about declaration of dividend. अब यहाँ पे आपको इंटीमेट स्टॉक एक्सचेंज करना पड़ेगा जब भी आपने डिक्लेयर किया है डिविडेंड के अमाउंट को। इसके बाद में आता है closing the register of members and transfer the registers. अब ये जो है आप वहाँ पे क्लोज करोगे रजिस्टर्स को मेंबर्स के और उसके बाद में जो अमाउंट है उसको पे कर दोगे। It must use electronic mode of payment. यहाँ पे जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक मोड ऑफ पेमेंट का यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपका हो गया E C S electronic clearing service और आ गया आपका एन ई एफ टी जिसको बोलते हैं नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। और ये दोनों किससे अप्रूव्ड है? आर बी आई से यहाँ पे अप्रूव्ड है। Listed company has to express the dividend as on the par basis only. अब जो लिस्टेड कंपनी है ना वो जब भी डिविडेंड देती है ना वो पर बेसिस पे वहाँ पे देती है, तो सिर्फ पर बेसिस का ही वहाँ पे यूज़ किया जाता है। अब इसके बाद में आपका आता है फोर्थ पॉइंट। अब सबसे पहले हमने फर्स्ट पॉइंट देखा था बोर्ड मीटिंग के बारे में, दूसरे पॉइंट में आता है आपका शेयर होल्डर्स अप्रूवल, और तीसरे पॉइंट के अंदर हमने देखा था सेपरेट बैंक अकाउंट, और फोर्थ पॉइंट के अंदर आता है प्रोहिबिशन टू पे डिविडेंड। अब यहाँ पे कंपनीज को क्या-क्या प्रोहिबिट लगाया गया है कि किन कंडीशंस के अंदर उनको डिविडेंड यहाँ पे नहीं देना है। A company which is has failed to repair deposit or any interest on deposit cannot declare any dividend on its equity shares. अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि कंपनी के अंदर मतलब इतना इनफ प्रॉफिट नहीं है, कंपनी ने जो डिविडेंड है वो दे दिया, बट उसके बाद में ये ज़रूरी नहीं है कि वो इक्विटी शेयर्स को भी यहाँ पे डिविडेंड दे। तो इक्विटी शेयर होल्डर्स जो होते हैं ना आपके, उनको डिविडेंड की जो है प्रेफरेंस वो बहुत लास्ट में दी जाती है।
No dividend can be declared if company has defaulted on. अब यहाँ पे हम कोई भी डिविडेंड नहीं देंगे अगर कंपनी ने इन कंडीशंस में से किसी में भी डिफ़ॉल्ट कर दिया है। अब डिफ़ॉल्ट वो किसमें कर सकती है? रिडम्पशन और debenture on payment of interest. जो अब आपके रिडीम हो रहे थे डिबेंचर्स, तो अब आपने उन्हें इंटरेस्ट नहीं दिया, तो उस कंडीशन में जो आपका डिविडेंड है वो क्या हो जाता है, वहाँ पे देना ज़रूरी नहीं है। Redemption of preference share, preference share के रिडम्पशन के टाइम में आपने डिफ़ॉल्ट पेमेंट कर दी, वहाँ पे उन्हें पे नहीं करा। Payment on interest to financial institution, यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को पेमेंट नहीं मिली है, वो भी डिले में है, तो इन तीन कंडीशंस के अंदर यहाँ पे डिविडेंड जो है वो देना ज़रूरी नहीं है। तो इन कंडीशंस के अंदर यहाँ पे डिविडेंड जो है वो देना ज़रूरी नहीं होता कंपनी को, तो ये इसकी प्रोहिबिशन आती। तो इसी के साथ में आपका डिविडेंड डिक्लेयर, डिक्लेरेशन का टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे आज की वीडियो में हमने चार पॉइंट देखे हैं कि किसी भी कंपनी को जब भी डिविडेंड डिक्लेयर करना होता है तो चार पॉइंट को कंप्लीट करना पड़ेगा। सबसे पहले कंपनी को बोर्ड मीटिंग बुलानी पड़ेगी, बोर्ड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स उसको अप्रूव करेंगे। उसके बाद में दूसरा जाएगा वो शेयर होल्डर्स के पास में, शेयर होल्डर्स वहाँ पे अप्रूव करेंगे, ओ आर पास करेंगे। उसके बाद में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो उससे ज़्यादा बढ़ा नहीं सकते, बट वो उसको कम कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट आता है कि जो कंपनी है वो क्या करेगी, सेपरेट बैंक अकाउंट जो है वो ओपन करेगी। और फोर्थ पॉइंट में आता है आपका वो कंडीशन जिस कंडीशन के अंदर कंपनी के पास में प्रोहिबिशन लगाया, लगा दिया जाता है कि वो किन कंडीशन के अंदर यहाँ पे डिविडेंड का जो अमाउंट है वो पे नहीं करेगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.